हेलो फ्रेंड्स स्वागता आपका हमारे चैनल सरकारी जौब ग्यान पे आज की स्वीडियो में बात करेंगे RRBJ exam 2019 के वारे में क्या latest update है जो आपका CVT1 का result है वो कब तक जारी कर दे जाएगा तो इंतिजार है दोस्तों आपका जल्दी खतम होने वाला आपको पूरी update में लेगी कि जो आपका result है कब तक जारी कर दे जाएगा तो बहुती बड़ी खबर लेका है दोस्तों हम आप सब के लिए आपे वीडियो का अंतक देगे जैसे कि दोस्तों आप सब को पता है यहाँ आपकी अंसर की है कई बार जारी कर दी गई है लेकिन अभी तक आपका result जारी नहीं हुआ है और दोस्तों आपकी CB2 की exam date भी बता दी गई है की ऑफिशल वेबसाइट पर जाके कि जो आपका exam है अगस्त के लास्ट वीक या सितंबर के फर्स्ट विंग में स्टाट हो जाएगा तो दोस्तों कई चात्रों ने यहाँ पर RRV को mail किया है कि हमें ज्यादा time दिया जाना चाहिए यहाँ पर CB2 exam की preparation के लिए ताकि हम अच्छे से अपनी preparation यहाँ पर कर सके क्योंकि कई चात्र है जो technical पढ़ाई करने के बाद यहाँ पर काफी सालों से उन्होंने technical की तयारी नहीं किये तो इसलिए वो थोड़ा जादा वक्त मांग रहे हैं यहाँ पर CB2 के लिए तो दोस्तों आप भी नीची comment box में comment करके बता है कि क्या आपको यह सही लगता है कि और ज्यादा समय मिलना चाहिए आपको या आप इसी में सहमत है कि जो आपका exam है अगस्त के एंडे सितमर के first week में start होना जाने चाहिए बात करेंगे दोस्तों result के लिए जो आपका result है हाँ पर कब तक आ जाएगा तो दोस्तों बात करते है result के लिए यहाँ पर आप देख सकते है एंडे टीवी की अफिशिल न्योवेज है एंडे डीवी इंडिया की आरारवी जेई result 2019 जानिये कब जारी होगा आरारवी जूनियर इंजीनियर बढ़ती परिशा का result तो दोस्तों बात करें आपके result के लिए यहाँ पर लिखा हुआ दोस्ते हाँ पर आप लोग देख सकते हैं जेई का result 7 अगस तक जारी कर दिये जाएगा तो यह कुछ खास लेटस्ट अबरेट है दोस्तों आप सब के लिए यहाँ पर देख सकते हैं 7 अगस तक आप जो रिजल्ट है जारी कर दिये जाएगा और CB2 परिक्षा में आपके ल से लिखेती ही सर जो है minimum qualified marks भई छात्रों को यहाँ पास किया जाना चाहिए तो दोस्तों उस पे तो अभी उमीद कमें क्योंकि काफे सारे छात्रों के यहां बहुत जादा marks आये लगवक 45 प्लस तो हर candidate से यहाँ नंबर आये यहाँ पर तो देखते दोस्तों जैसी RRV cutoff आ दे जाएगा तो ही कुछ खास latest update आप सब के लिए अभी इस वीडियो में तो thank you for watching this video